हेलो गाइस, कैसे हैं आप सभी। सो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं वन प्लस के ऑक्सीजन ओएस 13.1 अपडेट के बारे में। और आपको पता ही है कि आज के टाइम पे आप लोगों को कलर ओएस और ऑक्सीजन ओएस के अंदर ज़्यादा चेंजेस है ना वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलते हैं। और चाइना के अंदर तो जो ऑक्सीजन ओएस का जो अपडेट है ना उसी को आप लोग कह सकते हो कलर ओएस का अपडेट है, क्योंकि वहाँ पर जितने भी जो यहाँ पर वन प्लस के डिवाइस है उनके अंदर आपको कलर ओएस के यहाँ पर जो फीचर है ना वो यहाँ पर मिलते हैं। तो इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं ओप्पो के ऑक्सीजन ओएस 13.1 के कंप्लीट फीचर के बारे में। तो वीडियो को एंड तक देखना और वीडियो अगर आपको ये पसंद आती है वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है, ताकि इंडिया में ये जैसे अपडेट है ना वो रिलीज होगा आपको वीडियो है वो हमारे चैनल पे मिल जाएगी। तो सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं ओप्पो के कलर ओएस 13.1 अपडेट के बारे में। तो चाइना के अंदर एक डिवाइस है ओप्पो का ओप्पो फाइंड एक्स सिक्स प्रो और ओप्पो फाइंड एक्स सिक्स। तो चाइना के अंदर ये जो डिवाइस है ना वो रिलीज हो चुके हैं और उनके अंदर आ चुका है कलर ओएस 13.1 का अपडेट। और ये जो सेम फीचर है ना वो आप लोगों को इंडिया में ऑक्सीजन ओएस 13.1 का अपडेट है इसके अंदर देखने को मिलेंगे। तो सबसे पहले तो तो हम लोग बात कर लेते हैं कौन-कौन से आप लोगों को नए फीचर है ना वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो यहाँ पर आप लोग एक स्क्रीन रिकॉर्डिंग है वो देख पा रहे होंगे जो कि चाइना से यहाँ पर रिलीज की गई है। और ये आप लोगों को ऑक्सीजन ओएस 13.1 के सभी फीचर हैं उनके बारे में यहाँ पर पता चलता है। तो ये मैं आपको दिखाना नहीं चाहता हूँ। यहाँ पर एक नया विजेट है ना वो ऐड किया गया है और इस विजेट की जो जानकारी है वो मैंने आपके साथ में पहले ही यहाँ पर शेयर कर दी है अपने यूट्यूब चैनल पर काफ़ी सारी वीडियो के अंदर कि एक नया विजेट है वो आने वाला है, जिसके अंदर आपके फ़ोन की बैटरी प्लस आपके ईयरबड्स की बैटरी प्लस उसका जो चार्जिंग केस है उसकी बैटरी प्लस आपकी जो यहाँ पर कोई भी एंड्रॉइड की वॉच हो सकती है उसकी बैटरी है ना वो आपको एक ही विजेट के अंदर यहाँ पर शो होगी। और इसके अंदर भी आप लोगों को मटेरियल you design है वो देखने को मिलता है। इस कलर को देख के आप लोग यहाँ पर इजीली पता लगा पाओगे। और ये एक नया विजेट है ना वो ऐड किया गया है जो कि कैलेंडर का है। तो ये मेरे हिसाब से नया ऐड हुआ है। इसके अंदर आप लोगों को आने वाले टाइम में पता चलेगा कि कौन सा आप लोगों का फेस्टिवल है ना वहाँ पर आने वाला है। तो ये भी एक नया विजेट ऐड किया गया है। बाकी नीचे आप लोगों को कुछ यहाँ पर फोल्डर वगैरह देखने को मिल जाते हैं। यहाँ पर ये जो सेम फोल्डर है वो आप लोगों को कलर ओ एस थर्टीन और ऑक्सीजन ओ एस 13 अपडेट के अंदर भी यहाँ पर देखने को मिलते हैं। तो आप लोग यहाँ पर इनको देख पा रहे होंगे। और सेकंड में आप लोगों से बात करूं और कौन-कौन से चेंजेस किए गए हैं तो ये तो बस लिखने की बातें हैं। जब इंडिया में अपडेट आएगा तब मैं आप लोगों को परफॉर्मेंस के बारे में अच्छे से यहाँ पर बता पाऊंगा। और बताया जा रहा है कि जो गेमिंग एक्सपीरियंस है वहाँ पर काफ़ी अच्छा आने वाला है। तो ये तो जैसे इंडिया में अपडेट और रिलीज होगा तभी हम लोगों को यहाँ पर पता चलेगा।
कि कैसे आप लोगों को यहाँ पर एक्सपीरियंस है ना वहाँ पर मिलता है गेमिंग के अंदर। और साथ ही में आप लोग देख पा रहे होंगे कैमरा का जो पेज है ना उसकी यूआई है उसको चेंज किया गया है। यहाँ पर जितने भी आप लोगों को जो कलर देखने को मिलेंगे वो अब से यहाँ पर ऑरेंज के कलर के अंदर देखने को मिलेंगे। और ऊपर की तरफ आप लोगों को ये जो आइकन देखने को मिलते हैं ना उनको भी यहाँ पर हल्का सा चेंज किया गया है। तो अभी आप लोग अपने डिवाइस के अंदर अगर कलर ओएस 13 का अपडेट है ना या फिर oxygen OS 13 का अपडेट है वो यूज कर रहे हो तो आप लोगों को ये जितने भी जो आइकन है वो थोड़े बहुत अलग देखने को मिलते हैं। और कलर ओएस 13.1 अपडेट आने के बाद में ये जितने भी आप लोगों को आइकन पैक है वो थोड़े यहाँ पर अलग देखने को मिलेंगे। तो ये कुछ चेंजेस किए गए हैं। बाकी अभी आप लोगों को oxygen OS 13 update के अंदर कंट्रोल सेंटर है वो यहाँ पर कुछ ऐसा देखने को मिलता है जो कि स्क्रीन शॉट में आप लोग देख पा रहे होंगे। और जो यहाँ पर oxygen OS 13.1 का अपडेट है उसके अंदर आप लोगों को कंट्रोल सेंटर है वो कुछ यहाँ पर ऐसा देखने को मिलता है। तो ये दो फोटो है ना वो इंटरनेट पे काफी ज्यादा यहाँ पर मतलब कि वायरल हो रही है। तो मुझे तो इन दोनों के अंदर कोई भी यहाँ पर जो चेंज है ना वो नोटिस नहीं हुआ है। अगर आप लोगों को इस फोटो के अंदर और इस फोटो के अंदर कोई चेंज नोटिस हो रहा है तो बताना कमेंट सेक्शन के अंदर, ताकि बाकी के जो यूजर हैं उनको भी यहाँ पर इन चेंज के बारे में पता लग सके। अभी बात करते हैं नेक्स्ट चेंज के बारे में जो कि है होम स्क्रीन सेटिंग का। तो अभी आप लोगों को होम स्क्रीन सेटिंग का जो पेज है ना वो यहाँ पर कुछ ऐसा देखने को मिलता है। ये आप लोगों को इनके लोगो है ना वो यहाँ पर देखने को मिलते हैं। और जो oxygen OS 13.1 का अपडेट आने वाला है उसके अंदर भी आप लोगों को यहाँ पर सेम इसी तरीके के यहाँ पर जो आइकन पैक है वो मिलेंगे। तो इसके अंदर भी मुझे सेम ज़्यादा चेंज है ना वो नोटिस नहीं हुए हैं। एक चेंज है वो आप लोग यहाँ पर देख पाएंगे कि आप लोगों को जो यहाँ पर सुपर फोल्डर का आप लोग फीचर है ना वो देख पाएंगे। इसकी साइज है वो आपको थोड़ी यहाँ पर रेक्टेंगुलर शेप के अंदर देखने को मिलती है। और वहीं आप लोग इसको कलर ओएस 13 का जो अपडेट है उसके फोल्डर से यहाँ पर देखते हो तो इसकी साइज है वो आप लोगों को थोड़ी यहाँ पर अलग देखने को मिलती है। तो ये आप लोगों को कुछ चेंजेस है ना वो यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं कलर ओएस 13.1 और oxygen OS 13.1 के अपडेट के अंदर। और ये आप लोगों को सेम स्क्रीनशॉट है वो कैमरा यूआई है उसके पेज का मिलता है। तो मैंने आपको बताया है ऑरेंज कलर है ना वो आप लोगों को यहाँ पर अब से इसके अंदर देखने को मिलेगा। और पहले आपको वाटर मार्क का जो सेक्शन है ना कैमरा एप्लीकेशन के अंदर उसका पेज है वो कुछ यहाँ पर इस तरीके का देखने को मिलता था, जहां पर ऊपर आपको ऑन ऑफ करने का ऑप्शन आता था और नीचे आप लोगों को फोटो है ना वो यहाँ पर मिलती थी। लेकिन oxygen OS 13.1 update आने के बाद में ऊपर आप लोगों को यहाँ पर ये फोटो मिलेगी और यहाँ पर मेंशन भी किया गया है OnePlus 11 5G। तो ये आप लोग इसको देख के समझ पा रहे होंगे इसका पेज है वो चेंज किया गया है। और जितने भी जो ऑप्शन है उनके कलर है वो आप लोगों को यहाँ पर ऑरेंज कलर है उसके अंदर देखने को मिलेंगे। और ये सारे आप लोगों को ऑप्शन मिल जाएंगे कि जो वाटर मार्क है उसको आप लोग कहां पर शो करवाना चाहते हो, टॉप लेफ्ट, Bottom left, centre, bottom, top right और बॉटम राइट। तो ये आप लोगों को एडवांस कुछ फीचर है ना वो यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं। तो गाइज यही कुछ फीचर है ना वो सामने निकल के आए हैं जो कि आप लोगों को आने वाले ऑक्सीजन ओएस 13.1 का अपडेट है उसके अंदर मिलेगा। अभी काफ़ी लोगों को यहाँ पर ये डाउट है कि हमारे डिवाइस के लिए ऑक्सीजन ओएस 13.1 का अपडेट है वो मिलेगा या फिर नहीं, तो ये कन्फ्यूजन है वो भी मैं आपको दूर कर देता हूँ। तो ये आप लोगों को एक डिवाइस लिस्ट मिलती है, इसके अंदर आपको OnePlus eleven series, OnePlus ten series जिसके अंदर ten pro, ten R, ten T, one plus nine, one plus nine pro, one plus nine R, one plus nine R T, one plus eight, one plus eight pro, one plus eight T. तो वन प्लस एट सीरीज़ के लिए लास्ट अपडेट होने वाला है। आने वाले टाइम पे आप लोगों को एंड्रॉइड 14 का जो अपडेट है वो नहीं मिलेगा। वन प्लस एट टी डिवाइस को मिल भी सकता है और नहीं भी मिल सकता, क्योंकि इसके अंदर आपको जैसे ये रिलीज हुआ था ना, एक आपको एंड्रॉइड का वर्जन है वो इसके अंदर ज़्यादा मिला था अगर आपको कंपेयर करते हो वन प्लस एट और एट प्रो डिवाइस से। One plus Nord two, one plus Nord two T, one plus Nord C E, one plus Nord C E two और one plus Nord C E two lite. तो ये आप लोगों को कंप्लीट लिस्ट मिलती है और इस लिस्ट को आप लोग चेक कर सकते हो वन प्लस के ऑक्सीजन ओएस अपडेट के टेलीग्राम चैनल के अंदर। तो अगर आप लोगों ने इसको अभी तक भी ज्वाइन नहीं किया है तो ज्वाइन कर लेना, लिंक आप लोगों को नीचे डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगी। अगेन मैं आपको बता देता हूँ ऑक्सीजन ओएस 13.1 का जो अपडेट है ना वहाँ पर होने वाला है, उसके अंदर आप लोगों को जितने भी जो यहाँ पर चेंज है ना वहाँ पर मिलेंगे वो आप लोगों को मिलेंगे परफॉर्मेंस के अंदर। कैमरा क्वालिटी आप लोगों को थोड़ी इनहेंस देखने को मिलेगी, अच्छी देखने को मिलेगी। अगर आपके फ़ोन की बैटरी है उसके अंदर आपको बैटरी ड्रेन का इशू ज़्यादा मिलता है तो वो आप लोगों को यहाँ पर कम देखने को मिलेगा ऑक्सीजन ओएस 13.1 अपडेट के अंदर। और जो चार्जिंग स्पीड आप लोगों को थोड़ी ज़्यादा देखने को मिलती थी वो यहाँ पर थोड़ी कम देखने को मिल सकती है। तो ये अपडेट जैसे रिलीज होगा तभी हम लोगों को यहाँ पर पता लगेगा। तो गाइज यही फीचर है वो आपके साथ में एक्सप्लेन करने थे। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया है तो इसको ज्वाइन कर लेना, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। मैं मिलता आपको नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।